हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए फिर से अच्छे क्वेश्चन लेकर आए हैं और वही क्वेश्चन है 2021 के जितने भी एग्जाम हुए हैं, जो भी हरियाणा जीके से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो सारे क्वेश्चन हम कंप्लीट करेंगे इस वीडियो में। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हरियाणा के पश्चिमी गढ़वाल में किस नदी का उद्गम हर की दून ग्लेशियर को पाया जाता है? तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है और आगे भी रिपीट हो सकता है। तो इसका जो राइट आंसर माना गया है सरस्वती नदी, तो यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। और दोस्तों, जो आपकी सरस्वती नदी है इसे हरियाणा की प्राचीन नदी भी कहते हैं। और अगर आपसे पूछ ले हरियाणा की प्राचीन महत्व की नदी आपकी दोन रहेगी, जबकि प्राचीन नदी आपकी सरस्वती रहेगी। तो इसका जो राइट है यानी कि डी बिल्कुल सही आंसर है। ओम प्रकाश चौटाला हरियाणा के कितनी बार मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका जो राइट बनेगा पांच बार। कितनी बार बने हैं? पांच बार बने हैं और सबसे कम समय के लिए भी यही बने, आपको ध्यान रखना है। तो यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। और दोस्तों, आप हमारे 1000 अच्छे लेवल के क्वेश्चन भी ज्वाइन कर सकते हैं हरियाणा जीके से संबंधित है। इनके साथ में आपको 2021 की हरियाणा की करंट अफेयर, सेंटर की करंट अफेयर और साथ में 10 एग्रीकल्चर एनिमल के प्रैक्टिस सेट और साथ में ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी के नोट्स और 1000 क्वेश्चन हरियाणा जीके से संबंधित, ये सब कुछ आप हमारे ज्वाइन कर सकते हैं। और केवल आपको इस नंबर पर हमें मैसेज करना है नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस और केवल आपको निन्यानवे रुपये पे करना है। तो ये सब कुछ आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हमें ग्राम सचिव पटवारी कैनाल पटवारी के नोट्स नहीं चाहिए, केवल हमें ये सब डाटा चाहिए, तो आपको उनासी रुपये पे करना है। आपको इस नंबर पर व्हाट्सअप करना है, बाकी जानकारी आपको वहीं पर मिलेगी नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस और मैसेज करके आप यहाँ से जानकारी ले सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा, हरियाणा राज्य औषधि उत्पादक बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसका जो सही आंसर रहेगा 2002। कब हुई है? 2002 में हुई है। और आपसे ये भी पूछ सकता है 13 अगस्त 2002, ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। अभी तो ये सीधा यानी कि सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है, हो सकता है आगे डेट और महीना भी साथ में मिल जाए, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से किसे हरियाणा का लोक नाट्यशाला का पिता कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा अली बख्श। अली बख्श का संबंध कहाँ से रहेगा? तो ये आपके रेवाड़ी से हैं और लक्ष्मीचंद आपके सोनीपत से हैं और दयाचंद मायना आपके रोहतक से हैं। और ये वैसे ही है भाई, कोई खास नहीं है, ये वैसे ही ऑप्शन डाल दिया गया। तो इसका जो राइट बनेगा ये बिल्कुल सही आंसर है। हरियाणा का इतिहास किसने लिखा या फिर इतिहास पुरुष या तिलक या नवरत्न किसे कहते हैं? तो पंडित श्री राम शर्मा को कहते हैं। और 1923 में इन्होंने एक तिलक पत्रिका निकाली और 1923 में ही सर छोटू राम ने यूनियनिस्ट पार्टी का गठन किया। 1924 में जमींदार लीग की स्थापना की सर छोटू राम ने, जबकि इसका जो राइट बनेगा सी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। और ये आपके कहाँ से है? झज्जर से बिलोंग करते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र हरियाणा में पाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा मीठाथल भी है, भिराना यानी भिराना नहीं है भिड़राना है, और भगवानपुरा नहीं है भगवानपुर है, और उपरोक्त सभी। बाकी जो लैंग्वेज एग्जाम में बनी है उसके अकॉर्डिंग हमने डाली है, कहीं आप एग्जाम देने जाएं और ये लैंग्वेज आपके सामने फिर से आ जाए, कहीं आपको दिक्कत हो जाए तो आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। हरियाणा में महेंद्रगढ़ किले किसके द्वारा बनवाया गया? तो इसका जो राइट बनेगा ये राजा नरेंद्र सिंह ने बनवाया अपने महेंद्रगढ़ सिंह यानी कि महेंद्र सिंह के नाम पर। और इसका जो निर्माण है वो किसने किया या फिर किसके द्वारा बनाया गया? तो तात्या टोपे के द्वारा। और ये एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, आपको ध्यान रखना है। अब कुछ भाइयों के मैसेज आएंगे सर तात्या टोपे नहीं नरेंद्र सिंह रहेगा, जबकि मैं आपको बार बार हर वीडियो में बोलता हूँ तात्या टोपे ही इसका राइट आंसर माना गया है और आगे भी माना जाएगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो डी बिल्कुल इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार हरियाणा की छड़ी नृत्य से संबंधित है? तो आपका गोगा नवमी, वैसे आपका कहाँ का प्रसिद्ध है? हिसार का प्रसिद्ध है। घनघोर नृत्य भी आपका हिसार का प्रसिद्ध रहेगा, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर बनेगा। हरियाणा के किस शहर को चेरापूंजी कहा जाता है? और यहाँ पर सबसे अधिक बारिश होती है इसलिए इसे हरियाणा का चेरापूंजी कहते हैं। छछरौली, और छछरौली को कलसिया के नाम से भी जानते हैं। ये आपका कहाँ पर है? यमुनानगर में है। और अगर एक जिले के अकॉर्डिंग पूछ ले सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ पर होती है तो अंबाला में होती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बनेगा सी बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से किसे हरियाणा का पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र के रूप में मान्यता प्राप्त है? तो इसका जो राइट आंसर माना गया है भिंडावास है, बसई है, कालेसर है, ये तीनों माने गए हैं, तो यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बन जाएगा। भिंडावास आपका कहाँ पर है? ये आपका झज्जर में है। बसई, बसई आपका गुरुग्राम में एक आर्द्रभूमि झील है, और कालेसर आपका यमुनानगर में है, तो ये भी आपको पता होना जरूरी है। कालेसर यानी इसमें एक भगवान शिव का मंदिर है और कालेसर का ही पर्यायवाची शिव है, तो आपको ध्यान रखना है, तो डी बिल्कुल इसका राइट बनेगा। निम्नलिखित में से कौन सी कविता खुशीराम शर्मा की कीर्ति नहीं है? तो इनमें से कौन सी नहीं रहेगी? तो ये सूर सागर नहीं है, राणा निमंत्रण है, युद्ध चरित्र है, गुरु गोविंद सिंह है, बाकी ये नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो राइट बनेगा निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है, तो सी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा राजस्थान से जुड़ी हुई है? तो इसका जो राइट बनेगा महेंद्रगढ़ की सीमा लगती है। किसकी लगती है? महेंद्रगढ़ की सीमा लगती है, तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। किस वर्ष चंडीगढ़ को भारत का पहला धुआं मुक्त शहर घोषित किया गया? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा 2007। कब की बात है? 2007 में इसे यानी धूम्रपान रहित घोषित किया गया, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और पूछ लेता है यानी कि धूम्रपान रहित यानी कि दिवस कब मनाया जाता है? अगर हम भारत की बात करें या तंबाकू विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? 31 मई, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन हमने लास्ट वीडियो में भी कंप्लीट किया, फिर से रिपीट हुआ है। हरियाणा में जमींदार शहर लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा सर छोटूराम। कब की गई? 1924, तो ए बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा।
हरियाणा के रोहतक में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो किसने किया? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा रिसालदार बिसारत खान, यानी कि सी बिल्कुल इसका सही आंसर माना गया है। निम्नलिखित में से किस प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी को बल्लमगढ़ का शेर कहा जाता है? तो भाई बार बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन और लगभग कई बार पूछा गया, तो यानी कि बल्लमगढ़ का शेर किसे कहा जाता है? बल्लमगढ़ या बलरामगढ़ आपका कहाँ पर है? फरीदाबाद में है। और इसका जो राइट बनेगा राजा नाहर सिंह, तो बी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हुआ है क्योंकि कुछ जो क्वेश्चन है Hssc बार बार पूछता है। तो हरियाणा में संगमरमर कहाँ पाया जाता है? तो इसका जो राइट बनेगा कहाँ पर पाया जाता है? तो चार ऑप्शन आपके पास में है। और खनिजों का शहर भी किसे कहते हैं? महेंद्रगढ़, तो ए बिल्कुल इसका राइट बनेगा। और यहाँ पर यूरेनियम के भंडार के भी अनुमानित यानी कि बताया जा रहा है कि यहाँ से मिल सकते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। राजा प्रभाकवर्धन के शासनकाल में वर्धन वंश की राजधानी कौन सी थी? तो इसका जो राइट बनेगा थानेसर। कौन सी है? थानेसर माना गया है, तो सी बिल्कुल इसका सही आंसर है। हरियाणा के सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान के अभ्यारण्य क्षमता की पहचान किसने की? तो इसकी पहचान किसने की है? तो इसका जो राइट आंसर माना गया है पीटर जैक्सन। किसके द्वारा की गई है? पीटर जैक्सन, तो सी बिल्कुल इसका सही आंसर है। निम्नलिखित में से हरियाणा का पश्चिमी जिला कौन सा रहेगा? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा कौन सा पश्चिमी जिला है? तो आपका सिरसा रहेगा, तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बन जाएगा। हरियाणा के पहले साहित्यकार अकादमी पुरस्कार विजेता कौन बने? हरियाणा के पहले साहित्यकार अकादमी पुरस्कार विजेता कौन बने? तो इसका जो राइट आंसर माना गया है विष्णु प्रभाकर। कौन थे? विष्णु प्रभाकर, तो डी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। हरियाणा के पानीपत में पहले असहयोग आंदोलन की पहली बैठक का नेतृत्व किसने किया? तो इसका जो राइट बनेगा तो यानी कि लाला लाजपत राय के द्वारा। किसके द्वारा? लाला लाजपत राय के द्वारा। और इनका संबंध कहाँ से रहेगा? हिसार से रहेगा। और आर्य समाज की जो बागडोर है वो भी इन्हीं के हाथ में थी, तो आपको ध्यान रखना इन्होंने भी वकालत की है। और वकालत का अगर पूछ ले संबंध कहाँ से रहेगा तो हिसार और लाहौर से भी इनका संबंध बताया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो सी बिल्कुल इसका राइट आंसर रहेगा। हरियाणा की पहली राजनीतिक महिला कौन है जिसने पहले हरियाणा राज्यपाल के रूप में कार्य किया? तो इसका जो राइट बनेगा चंद्रावती। कौन है? चंद्रावती, यानी कि बी बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। और कहां से? सिरसा यानी कि पांडुचेरी की उपराज्यपाल भी रही है। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं, हरियाणा का कुरुक्षेत्र जिला किस राष्ट्रीय राजमार्ग से बिल्कुल नजदीक है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा किसके पास में, किसके नजदीक है? तो एन एच वन। कौन सा रहेगा? एन एच वन। तो ये आपको ध्यान रखना है, तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। और एन एच वन को ही एन एच टू या एन एच वन को ही एन एच फोर फोर के नाम से भी जानते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से किसे हरियाणा का जहाज साहब के नाम से जाना जाता है? तो हरियाणा का जहाज साहब किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट बनेगा जॉर्ज थॉमस। किसको कहा जाता है? जॉर्ज थॉमस को जहाज सिंह के नाम से जानते हैं। और ये आयरलैंड के निवासी थे, सत्रह सौ बयासी में आए थे, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये एक लुटेरा था। कौन था? एक लुटेरा था। पहले ये मद्रास में एंट्री करता है, फिर सत्रह सौ सतासी में बेगम समरू की सेना में भर्ती होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है।
जॉर्ज थॉमस, जो कि तोड़ीदार बंदूक बनाने के लिए काफ़ी प्रसिद्ध थे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, एक अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। और क्वेश्चन आता है तलवारों का किला या फिर हांसी के किले को ही कहते हैं। हांसी जो शब्द है ये फारसी भाषा का एक शब्द रहेगा और इसका जो राइट आंसर रहेगा जॉर्ज थॉमस, यानी कि ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन से जिले का संबंध पाणिनि ऋषि से जुड़ा हुआ है? तो किस जिले का संबंध रहेगा? तो पानीपत का रहेगा। किसका रहेगा? पानीपत का रहेगा, यानी कि डी बिल्कुल इसका राइट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने है, पंडित श्री राम शर्मा ने कौन सी साप्ताहिक पत्रिका को प्रकाशित किया? तो कौन सी रहेगी? हरियाणा तिलक। कौन सी रहेगी? हरियाणा तिलक, यानी कि सी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, राव तुलाराम निम्नलिखित में से किसके लिए जाने जाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह के लिए, और इनका संबंध कहां से रहेगा? रेवाड़ी से। और राव तुलाराम को राज के नाम से भी जानते हैं, या फिर किसको राजा कहा जाता है? राव तुलाराम को कहते हैं। तो ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। हरियाणा के पहले राज्य कवि कौन थे? तो ये हमने आपको बता ही दिया, उदय भानु हंस इसका राइट बन जाएगा। और बाकी क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने, निम्न।